Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the dailycurrentaffairs of 22nd of May 2022। तो गाइस आज है तारीख 22 मई 2022 और है संडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले गाइस मैं आप लोग को बता दूं, जैसा कि आज संडे है, संडे में हम लोग कोई भी नया करंट अफेयर का डिस्कशन नहीं करते हैं। तो क्या करते हैं, हर संडे होता है हमारा रिविजन डे और इस दिन हम लोग वीकली कंपाइलेशन कवर करते हैं। मतलब कि पिछले मंडे से लेकर सैटरडे के बीच में जितने भी आर्टिकल्स चर्चा में आए हैं, जितने भी Current Affairs चर्चा में थे, उन सब का कंपाइलेशन हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। और जिन भी लोगों ने पिछले सप्ताह करंट अफेयर नहीं कवर किए हैं या फिर बीच में किसी दिन कवर करना मिस कर दिया है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता दूं, जो इस लेक्चर का पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। करना क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, जैसे उस पर क्लिक करोगे ये टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। लेकिन आपको ध्यान रखना है, ये पीडीएफ अभी आपको उस चैनल पर मिलेगा नहीं। क्यों नहीं मिलेगा? तो ये पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा महीने के एंड में। तो अभी आज 22 मई है और जैसे ये महीना खत्म होगा तो बिल्कुल लास्ट दिन पर आपको ये पूरा का पूरा मंथ का कंपाइलेशन, पूरे महीने के करंट अफेयर आपको कंपाइल करके प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो आज का जो पीडीएफ है वो भी उसी के अंदर इंक्लूड होगा, ध्यान रखना। ओके, तो पीडीएफ के लिए अभी परेशान मत होना, महीने के लास्ट में या फिर कुछ दिन बाद आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, लेकिन डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने जो वीडियो पर लाइक का बटन उसको नहीं दबाया है तो दबा देना। एक सपोर्ट चाहिए होता है जो कि एक मोटिवेशन का काम करता है। तो आप लोग यहाँ पर आज के इस वीडियो पर टू के प्लस लाइक्स ज़रूर पहुँचा देना। यह है एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल, ये भी काफ़ी चर्चा में था। यहाँ पे हमने डिस्कशन किया है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट और फॉरेक्स रिजर्व के बारे में। ये आर्टिकल क्यों चर्चा में आया, इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर 3 से रिलेट कर पाओगे, हमारे सिलेबस के ये सारे टॉपिक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो रिसेंटली हुआ यह है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पिछले 6 महीने के अंदर अंदर अपने फॉरेक्स रिजर्व में 16.58 टन्स ऑफ गोल्ड को बढ़ा दिया है। मतलब हमारा जो फॉरेक्स रिजर्व होता है, इस रिजर्व में जो सोना है उसकी क्वांटिटी को बढ़ा दिया गया, फिर 16.58 टन्स तक का वहाँ पे गोल्ड इंक्रीज किया गया है। और अभी इसी सोने को बढ़ाने के साथ में हुआ क्या कि भारत की जो गोल्ड होल्डिंग्स है, क्योंकि हर एक कंट्री के पास में जो गोल्ड है वो देखने को मिलता है उसके फॉरेक्स रिजर्व में, तो भारत के पास में आज के टाइम पर जो गोल्ड होल्डिंग्स है वो लगभग six sorry seven sixty point four two tons के आसपास हो चुकी है। और यहाँ पे मेंशन किया गया इसी के साथ में जो भारत है वो नाइन्थ लार्जेस्ट होल्डर बन चुका है गोल्ड रिजर्व का, यानी कि गोल्ड रिजर्व के मामले में हम लोग नवे पोजीशन पर आ चुके हैं। इस आर्टिकल को Indian Express ने पब्लिश किया था, जैसा आप लोग देख पाओगे। यहाँ पे जो सीखने वाली चीज़ है वो है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। ये होता क्या है, क्योंकि इसमें गोल्ड से क्या लेना देना है। देखो, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हर एक कंट्री मेंटेन करके चलती है, चाहे वो इंडिया हुआ, चाहे वो दूसरी कंट्रीज हुए, चाइना हुआ, कोई सा भी देश हुआ, उन सबके पास में फॉरेक्स रिजर्व आपको देखने को मिलेगा, यानी विदेशी मुद्रा का भंडार वो अपने पास में रखते हैं।
जो कि उनको उनकी मार्केट को स्टेबल बनाने में हेल्प करता है। तो इंडिया का जो फॉरेक्स रिजर्व है, अगर मैं आप लोगों को एक to the point authentic way में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर लेकर आऊँ तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर इन्होंने मेंशन किया है कि हमारे पास जो फॉरेक्स रिजर्व है, यानी कि भारत के पास में, वो बेसिकली चार तरीके से मिलकर बनता है। उसमें क्या क्या होता है, तो फॉरेक्स रिजर्व में आपको चार चीज़ें देखने को मिलती हैं। एक होता है फॉरेन करेंसी एसेट, मान लो विदेशी मुद्रा, ठीक है, यानी कि यहाँ पर डॉलर्स के बारे में चर्चा की गई है, तो बाहर का डॉलर, यहाँ पे हमारे पास बहुत सारा डॉलर देखने को मिलेगा। उसके बाद दूसरा यहाँ पर गोल्ड बहुत ज़्यादा होता है, फिर स्पेशल ड्राइंग राइट्स होते हैं, देन इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अंदर एक हमारी हिस्सेदारी होती है, भागीदारी होती है, तो ये भी आप लोग समझ सकते हो। तो ये चार चीज़ें मिलाकर फॉरेक्स रिजर्व बनता है, तो ये होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो आप लोग ध्यान रख सकते हो। ये चार चीज़ें मिलाकर फॉरेक्स रिजर्व बनता है। इंडिया ने बहुत अच्छी ग्रोथ पाई है। ग्रोथ क्या पाई है, तो अगर मैं आपको ये डेटा बताऊं पिछले साल तक का, साल 2021 में भारत का जो फॉरेक्स रिजर्व है वो 605 बिलियन डॉलर्स तक का पहुंच गया था। और एक टाइम पर भारत की हालत, जैसे श्रीलंका की आज के टाइम पर हालत हो रहे हैं ना, उससे भी बुरे हालात थे। 1991 में आप देख पाओगे भारत के पास में सिर्फ और सिर्फ 3.6 बिलियन डॉलर्स हुआ करता था, जो कि यहाँ पे साल 2021 के जून में ये बढ़कर 605 बिलियन डॉलर्स का पहुंचा। और अभी हमारे देश में जो है ये जो इन्वेस्टमेंट वगैरह है, ये जो फॉरेक्स रिजर्व है वो थोड़ा सा अभी कम ही देखने को मिलेगा, ठीक है। थोड़ा सा कम किस लिए हुआ है, क्योंकि बहुत सारे डिस्प्यूट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, रशिया यूक्रेन का वॉर हो गया, और भी बहुत सारे बवाल देखने को मिल जाएंगे, जिसकी वजह से भारत के जो भी इन्वेस्टर्स हैं, यानी भारत में सॉरी जिन्होंने इन्वेस्ट किया था, जो बाहर के विदेशी निवेशक हैं, उन्होंने भारत से वो पैसा निकाला, जिसकी वजह से जो हमारा मार्केट के अंदर पैसा है या मार्केट के अंदर मनी है वो काफ़ी कम हुआ। नाउ क्वेश्चन ये आता है कि फॉरेक्स रिजर्व का इंपॉर्टेंस क्या है। सबसे पहला इंपॉर्टेंस क्या है कि देखो, हमारी गवर्नमेंट को एक कंफर्टेबल पोजीशन में रखता है। जिस भी कंट्री के पास में फॉरेक्स रिजर्व बहुत ज़्यादा होगा वो पूरे दुनिया को हिला सकता है। कैसे, आगे मैं आपको बताऊंगा। उसी प्रकार से यहाँ पर हमारा रुपी का अप्रिसिएशन देखने को मिलेगा, यानी विदेशी मुद्रा हमारे पास बहुत ज़्यादा होगी, तो इससे क्या होगा कि डॉलर के कंपैरिजन में जो इंडियन रुपी है वो मजबूत होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। रुपी अप्रिसिएशन देखने को मिलता है, मार्केट में एक कॉन्फिडेंस क्रिएट होता है, मार्केट हमारा मजबूत होता है। तो ये सारी चीज़ें फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को देखने को मिलती हैं, ठीक है। अगर हम लोग बात करें इसी लिस्ट में सबसे पहले टॉप पर कौन है, तो अभी भी चाइना है। चाइना के पास में बहुत सारा, लगभग इनफैक्ट आप देख पाओगे पिछले साल तक का डेटा है, लगभग 3222 बिलियन डॉलर्स तक का फॉरेक्स रिजर्व चाइना के पास में देखने को मिला था। उसके बाद Japan, Switzerland, Russia, India, India ने अभी बीट कर दिया था, लेकिन इंडिया भी थोड़ा सा और नीचे आ चुका है क्योंकि कुछ सिनेरियो क्रिएट हो चुके हैं, क्योंकि ये फॉरेक्स रिजर्व ऊपर नीचे होता रहता है। ये चीज़ें यहाँ पर एक तरीके से बेस्ड है इन्वेस्टमेंट के ऊपर, बाहर से इन्वेस्टमेंट आ रहा है और हो सकता है कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट निकलना चालू हो जाए। इंडिया से जो इन्वेस्टमेंट आया इंडिया के अंदर वो बार बार वापस से निकल रहा हो, पैसा वापस से जा रहा हो, तो ऐसी सिचुएशन भी बनती है जब पैसा बाहर निकलने लगता है, मार्केट के अंदर पैसा कम होने लगता है। अब मार्केट के अंदर पैसा कम हो जाता है तो जो फॉरेक्स रिजर्व है इसमें से पैसा निकाल कर यहाँ पे मार्केट में डालना पड़ेगा ताकि मार्केट को स्टेबल बना सकें। तो इससे क्या होता है, जो फॉरेक्स रिजर्व है हमारा वो कम हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन भी हमारी क्रिएट होती है, आप लोग को ध्यान रखना है। क्लियर हुआ? बाकी ये तो हमने बात की फॉरेक्स रिजर्व की, और मैंने अभी आपको बताया फॉरेक्स रिजर्व के साथ साथ हमें दो कॉन्सेप्ट्स और पढ़ने हैं। वो है एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और एफपीआई यानी कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। पहले हम लोग एफपीआई को समझेंगे, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट को। बहुत सिंपल है, देखो दोनों इन्वेस्टमेंट में एक बहुत मतलब सिंपल सा डिफरेंस है। जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट होता है पीआई, ये मान लो बाहर का कोई निवेशक है, विदेशी निवेशक है जो कि इंडिया के अंदर आकर इन्वेस्टमेंट कर रहा है, लेकिन जब वो स्टॉक्स में, जो हमारे स्टॉक होता है स्टॉक मार्केट या बॉन्ड्स के अंदर या म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करता है तो वो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट कहलाता है। दूसरा होता है एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। एफडीआई क्या होता है? एफडीआई वो होता है कि कोई मान लो बाहर का निवेशक है जो कि किसी दूसरे कंट्री के अंदर या फिर हमारे कंट्री के अंदर आया और उसने डायरेक्ट बिजनेस के अंदर पैसा लगाया और उस बिजनेस को कंट्रोल कर रहा है, उस बिजनेस की एक बहुत बड़ी ओनरशिप यहाँ पर उसके पास पहुँच चुकी है। ठीक है, तो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में इतनी बड़ी ओनरशिप नहीं जाती है, लेकिन फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में एक बहुत बड़ी ओनरशिप उस इन्वेस्टर के पास में चली जाती है। तो ये डिफरेंस है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के बीच में। ठीक है, एफडीआई में क्या होता है, जहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट किया वहाँ पे कंट्रोल बहुत ज़्यादा हाई होता है, लेकिन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में कंट्रोल ज़्यादा हाई नहीं होता। आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार से यूपीएससी ने 2013 में एक क्वेश्चन पूछा, इस क्वेश्चन को आप लोग अटेम्प्ट करो, इसका आंसर नीचे comment सेक्शन में लिखने की कोशिश करो। वैसे आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है, <laughs> कोई बात नहीं, यहाँ पर देख पाओगे। देखो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये पूछा गया, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व किस किस चीज़ों से मिलकर बना होता है? ये तो हम अभी ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, चार चीज़ों से मिलकर बना होता है। तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर फॉरेन करेंसी एसेट होता है, गोल्ड होल्डिंग होता है और यानी स्पेशल ड्राइंग राइट्स होता है। एसडीआर यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अंदर एक हिस्सेदारी होती है। तो इन तीन चीज़ों से, वैसे तो चार चीज़ों से मिलकर बना होता है, लेकिन इन ऑप्शंस के अंदर ये तीन चीज़ें अवेलेबल है, तो ऑप्शन भी करेक्ट है। इसके अलावा और कौन सी चार चौथी चीज़ है आप लोग नीचे comment सेक्शन में वो बता सकते हो। आगे आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था global food policy report IFPRI के बारे में। तो ये जो रिपोर्ट है ये IFPRI यानी इफ्प्री के थ्रू लाई गई है। ये 2022 की रिपोर्ट है। ये बेसिकली फूड को लेकर, फूड का जो इम्पैक्ट है उसको लेकर चर्चा करता है। इस आर्टिकल को जीएस पेपर टू और थ्री दोनों से रिलेट कर पाओगे। इफ्प्री की फुल फॉर्म है international food policy research institute. इसी ने यहाँ पर इस ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट को रिलीज किया और इसने बताया कि भाई भारत के अंदर साल 2030 तक भुखमरी की सिचुएशन बदतर हो सकती है, लगभग तेईस परसेंट से जो भुखमरी है वो बढ़ सकती है, ऐसा इस रिपोर्ट ने बताया।
अब इसके पीछे काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। इन्होंने बोला कि भारत के अंदर जो फूड का प्रोडक्शन है वो लगभग 2030 तक 16 परसेंट से कम हो सकता है और भारत के अंदर भुखमरी 23 परसेंट तक बढ़ सकती है। इसके पीछे का कारण क्या है? तो कारण होने वाला है क्लाइमेट चेंज, यानी कि जो पोल्यूशन है, इस पोल्यूशन की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी आने वाले टाइम पर। इंडिया के अंदर रिस्क का हंगर बढ़ेगा, मैंने आपको सॉरी जो रिस्क हंगर है ये बढ़ता हुआ नजर आएगा, यानी हंगर का रिस्क कहना चाहता था तो रिस्क का हंगर बोल दिया, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि क्या क्या सिचुएशन हो जाएगी। प्लस यहाँ पे बोला कि देखो आने वाले टाइम पर क्लाइमेट चेंज की वजह से या अगर सिचुएशन थोड़ी सी बदतर हो जाती है, पोल्यूशन नहीं रुकता है, तो इसके बावजूद भी यहाँ पे हम देख पाएंगे जो लोग हैं लगभग 90.6 मिलियन लोग भूखे मरने वाले हैं, भूखमरी से सफ़र करने वाले हैं, क्योंकि क्लाइमेट चेंज होगा, पोल्यूशन होगा, गर्मी बढ़ेगी तो उससे खेती पे बुरा असर पड़ेगा, खाना का जो प्रोडक्शन है वो हो नहीं पाएगा, फसल का प्रोडक्शन हो नहीं पाएगा, इससे लोगों के पास में यहाँ पर ये फूड पहुँच नहीं पाएगा। ये सारी बताई बातें बताई गई। तो इस रिपोर्ट ने ये तो इंडिया को लेकर चर्चा की है, उसके बाद दुनिया को लेकर चर्चा की है। दुनिया के अंदर क्या होने वाला है, तो दुनिया के अंदर देखो यहाँ पर जो फूड प्रोडक्शन है वो थोड़ा सा बढ़ेगा। यहाँ पर इंडिया के अंदर कम होगा, लेकिन दुनिया के अंदर फूड प्रोडक्शन थोड़ा सा बढ़ेगा अगर हम लोग ओवरऑल पूरे वर्ल्ड की बात करते हैं। तो ये फूड प्रोडक्शन बढ़ेगा, वो कहाँ कहाँ पर बढ़ेगा? अफ्रीका के अंदर बढ़ेगा, ठीक है, जहाँ पर ऑलरेडी एक तरीके से पॉपुलेशन वगैरह और जो इनकम वगैरह वो काफ़ी लो आपको देखने को मिल रही है, तो यहीं पर आप देख पाओगे जो प्रोडक्शन है फूड का वो इंक्रीज होता हुआ नजर आएगा। फिर इस रिपोर्ट ने बताया जो मीट का प्रोडक्शन है, ये जो मीट है ये 2050 तक तिगुना बढ़ने लगेगा, मतलब आज के टाइम पर जो कंजम्पशन हो रहा है मीट का 2050 तक तीन गुने से सभी ज़्यादा मीट खाया जाएगा, ये यहाँ पर बोला जा रहा है, इसका प्रोडक्शन ज़्यादा हुआ करेगा। और ये जो फूड प्रोडक्शन है, ये जो खासकर मीट का प्रोडक्शन है, इसकी वजह से क्लाइमेट चेंज के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ेगा, यानी कि बुरे हालात होंगे हमारे। देखो बोला यह गया जो मीट होता है, लाइव स्टॉक प्रोडक्शन होता है, गाय भैंसों को भी पाला जाता है, फिर यहाँ पर उसका मीट खाया जाता है। तो यहाँ पे जब ये मीट खाते हैं या फिर मीट को प्रोड्यूस किया जाता है तो इसकी वजह से लगभग 14.5% तक का global green house gas emission होता है, यानी कि यहाँ पे ही पोल्यूशन निकलता है। बोला यह गया कि मान लो अगर आप लोग यहाँ पर किसी गाय भैंस को पाल रहे हो, पालोगे, फिर उसके बाद यहाँ पर उसका मीट का प्रोडक्शन होगा, तो जब पालने में यहाँ पर क्या होता है, काफ़ी सारा पानी लग जाता है उनको खिलाने पिलाने में। उसके बाद में ग्रीन हाउस गैस, यहाँ पे इतना सारा पोल्यूशन निकलता है। उसके बाद यहाँ पे बोला गया कि भाई 33% के आसपास जो ज़मीन है वो यहाँ पर इन्हीं लाइव स्टॉक को दे रखी है, इन्हीं गाय भैंसों के लिए यहाँ पर दे रखी है इन ज़मीन को, जबकि ये ज़मीन यहाँ पर ये उपजाऊ ज़मीन है, यहाँ पे खेती हो सकती है। उसके बाद 45% यहाँ पर दुनिया भर का जो लैंड है वो आज के टाइम पर उसी लैंड के ऊपर ये लाइव स्टॉक सिस्टम को चलाया जा रहा है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर बोला गया ये सारी प्रॉब्लम्स आने वाले टाइम पर देखने को मिलेंगी। ये सारी बातें इफ्प्री ने बताई है, international food policy research institute, मैंने आपको बता दिया इसके बारे में। इस बॉडी को 1975 में बनाया गया था। इसका मेजर काम है जो पॉवर्टी, जो गरीबी है उसको कम करना और भुखमरी को कम करना, प्लस जो डेवलपिंग कंट्रीज है वहाँ पे मालन्यूट्रिशन यानी जो कुपोषण देखने को मिलता है उसको कम करने का ये काम करती है।
और 2016 में एक और क्वेश्चन पूछा गया था इफ्प्री से संबंधित। ये ये बोला गया जो ग्लोबल हंग सॉरी यहाँ पर ये बोला गया जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट को हम लोग तैयार करते हैं, इस रिपोर्ट के अंदर किन किन चीज़ों को देखा जाता है। Option A under nourishment, option B child stunting, option C child mortality. तो इसका जो करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलता है वो यहाँ पर है सी, यानी तीनों ही चीज़ें कवर की जाती हैं इसके अंदर में। ओके, तो आप लोग यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था एक ब्लैक होल के बारे में। आपको पता है कि एक ब्लैक होल को डिस्कवर किया गया है। हमारी जो मिल्की वे गैलेक्सी है, हम जिस गैलेक्सी में रह रहे हैं वो मिल्की वे गैलेक्सी है। हमारी गैलेक्सी के बराबर में एक गैलेक्सी एंड्रोमेडा करके आपको पता होगा इसके बारे में। तो देखो ये तो माना जाता है कि गैलेक्सी के बीचों बीच में ब्लैक होल होता है, लेकिन हमारी मिल्की वे गैलेक्सी के बीच में एक ब्लैक होल मिला है जिसका नाम है सैगिटेरियस ए। तो ये ब्लैक होल क्या है इसको डिस्कस करेंगे। आर्टिकल साइंस एंड टेक के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो कुछ साइंटिस्ट हैं, इवेंट होराइजन टेलीस्कोप का यूज़ किया गया यहाँ पर। इस टेलीस्कोप को यूज़ करते हुए पता लगाया गया कि मिल्की वे गैलेक्सी के बीचों बीच में एक ब्लैक होल है जिसका नाम है सैगिटेरियस ए। अब ये जो ब्लैक होल है इसको लेकर काफ़ी सारी बातें बताई जा रही हैं। बोला जाता है कि देखो सभी गैलेक्सीज के बीच में एक ब्लैक होल होता है और यहाँ पर ये जो ब्लैक होल है इसके अंदर ग्रेविटी बहुत ज़्यादा होती है। क्या होता है मैं आपको बताऊंगा कि पहली बात तो गैलेक्सी इस प्रकार से दिखाई पड़ती है, ये हमारी मिल्की वे गैलेक्सी है। इसी प्रकार से बहुत सारी गैलेक्सीज हमारे ब्रह्मांड में देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब ये जो गैलेक्सी है, इसी गैलेक्सी के अंदर मान लो हम यहाँ पर रहते हैं, ये सन यानी सोलर सिस्टम यहाँ पर देखने को मिलेगा। सोलर सिस्टम तो बहुत छोटी सी चीज़ है इस गैलेक्सी के सामने, ये गैलेक्सी बहुत बड़ी होती है। इस गैलेक्सी के अंदर डस्ट वगैरह ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो हमारी गैलेक्सी के बराबर में एक और गैलेक्सी है एंड्रोमीडा गैलेक्सी, आपको पता होना चाहिए। बोला जाता है कि एंड्रोमीडा गैलेक्सी और मिल्की वे गैलेक्सी आने वाले टाइम पर आपस में टकरा जाएंगी। तो आप कहोगे टकरा जाएंगे यार हम खत्म हो जाएंगे, लेकिन ये देखो ये कब टकराएंगी, आज से four point billion four point billion years बाद यहाँ पे टकराने वाली हैं। तो ये सारी बातें हमें बताई गई, क्लियर हुआ। अब ये जो इमेज है ब्लैक होल की वो हमें निकल कर आती है, वो इमेज हमें पता चलती है, उसके ऊपर थोड़ा सा एनालिसिस वगैरह किया जाता है और बताया गया कि सबसे पहला जो ब्लैक होल का इमेज मिला था वो 2019 में मिला था। 2019 में एक गैलेक्सी है जिसका नाम है गैलेक्सी एम एट सेवन। तो यहाँ से ब्लैक होल निकला था, उस ब्लैक होल को ऑब्जर्व किया गया था, उस ब्लैक होल का नाम है मेसियर 87, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रख सकते हो। और ब्लैक होल क्या होता है इसके बारे में थोड़ी सी चीज़ें पढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले गैलेक्सी क्या होती है मैंने आपको बता दिया। गैलेक्सी के अंदर बहुत सारी गैस, डस्ट, बहुत सारे बिलियंस ऑफ स्टार्स, पूरा सोलर सिस्टम, ये सारी चीज़ें गैलेक्सी के अंदर देखने को मिल जाती हैं। अब ब्लैक होल के बारे में चर्चा करें तो इस प्रकार से आपको गैलेक्सी के बीच में एक ब्लैक होल देखने को मिलता है, काला कलर का ये ब्लैक होल है। अब इसके अंदर एक इवेंट होराइजन होता है, एक एक्रीशन डिस्क होती है, यानी जो डस्ट वगैरह है वो सब फैल चुका है इसके आसपास।
और इवेंट होराइजन है, ये इवेंट होराइजन एक ऐसी लाइन है जिसको हम लोग बोलते हैं point of no return. Point of no return, no return आप समझ रहे होंगे, कुछ भी इसके अंदर गया, कोई भी इंसान गया, कुछ भी अगर गया इसके अंदर तो यहाँ से वापस नहीं आ सकता। इसके अंदर ग्रेविटी इतनी तेज़ है, इतनी ज़्यादा हायर ग्रेविटी है यहाँ पर कि अगर लाइट भी जाए तो लाइट तक यहाँ पर एस्केप नहीं हो पाती है, लाइट तक यहाँ पर इसके अंदर समा जाती है। तो ये यहाँ पर ब्लैक होल की पावर है। I hope आपको समझ में आ चुका होगा। तो इसका एक्रीशन डिस्क जो भी बराबर में डस्ट वगैरह है, इवेंट होराइजन ये हो गया। सिंगुलैरिटी क्या होती है? सिंगुलैरिटी इसका बीच का पोर्शन है जहाँ पर ग्रेविटी वगैरह बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, इनफाइनाइट होती है, जो कि यहाँ पर अपने आप में चीज़ों को समा लेती है। ये होता है ब्लैक होल। अब 2019 में यूपीएससी ने एक और क्वेश्चन पूछा था ब्लैक होल को लेकर कि हाल ही में साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया है कि बड़े बड़े ब्लैक होल्स आपस में मर्ज कर रहे हैं, तो उसमें जब ब्लैक होल्स को ऑब्जर्व किया गया तो क्या देखा गया होगा? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, इसमें से करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे ग्रेविटेशनल वेव है। ग्रेविटेशनल वेव को डिटेक्ट किया गया था, तभी हमें पता चला कि वो ब्लैक होल्स हैं। आखिरकार मैं इतनी जल्दी जल्दी क्वेश्चन को बता रहा हूँ क्योंकि ये डिस्कशन मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ करंट अफेयर के वीडियो में, ये आपको पता है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैं आपको रिवीजन करवा रहा हूँ, इसी वजह से क्वेश्चन का डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ। अदरवाइज अगर आप लोग को और डिटेल से देखना है तो आप उन पुराने वीडियोस को देख सकते हो जो Top News Analysis के नाम से डेली बेसिस पर अपलोड होता है। ठीक है, अगले आर्टिकल पर आते हैं। तो यहाँ पर हमने इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में चर्चा की थी, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का यहाँ पे चर्चा की जा रही थी। तो आर्टिकल जीएस पेपर वन से आप लोग रिलेट कर पाओगे। तो हुआ क्या है, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने 9 मई 2022 को श्रद्धांजलि दी है गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर जी को इनकी बर्थ एनिवर्सरी पर। और बंगाली कैलेंडर के अकॉर्डिंग बात करें तो ये जो टैगोर जयंती है ये बैसाख महीने के पच्चीसवें दिन पर आती है। इनका जन्म होता है कलकत्ता के अंदर 7 मई 1861 में। इनको हम लोग गुरुदेव, कवि गुरु और विश्व कवि के नाम से भी हम लोग जानते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर जी एक पोएट थे, नॉवलिस्ट थे, पेंटर थे, काफ़ी सारे यहाँ पर टैलेंट इनके अंदर देखने को मिलता था। प्लस उसके बाद यहाँ पर इनके बारे में आप चर्चा करोगे तो इन्होंने लगभग 2000 से ज़्यादा सॉन्ग्स को कंपोज किया। ठीक है, अलग अलग पोइट्री लिखी। सबसे फेमस जो काम है इनका वो गीतांजलि है। उसके बाद यहाँ पे एकला चलो रे, ये सबसे ज़्यादा जाने माने वाला यहाँ पर सॉन्ग आपको देखने को मिल जाएगा। इन्होंने यहाँ पर अपनी पहली पोएम पब्लिश करी थी जब ये 16 साल के थे। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर ये ध्यान रख सकते हो। बाकी आपको पता होगा हमारे कंट्री का जो नेशनल एंथम है, प्लस इंडिया और बांग्लादेश का जो नेशनल एंथम है, वो ऑब्वियसली बात है इंडिया की बात कर रहे हैं हम लोग, तो इंडिया बांग्लादेश का जो नेशनल एंथम है वो भी यहाँ पर रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिखा है। इंडिया और बांग्लादेश के अलावा भी जो श्रीलंका का यहाँ पर जो नेशनल एंथम है उसके लिए यहाँ पर जो श्रीलंकन स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, तो उनको इंस्पायर किया कि वो अपने एंथम को, नेशनल एंथम को लिखें। क्लियर हुआ। बाकी इनको बहुत सारे अवार्ड्स दिए गए थे। 1913 में इनको नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर दिया गया। प्लस यहाँ पर 1915 में इनको नाइटहुड अवार्ड दिया गया ब्रिटिश किंग जॉर्ज फाइव के थ्रू। लेकिन होता क्या है, ये अवार्ड को त्याग देते हैं। क्यों? क्योंकि उसके बाद में जलियांवाला बाग मैसेकर हो जाता है 1919 में। आपको पता है जलियांवाला बाग मैसेकर यहाँ पे एक बहुत बड़ा हत्याकांड जलियांवाला बाग के अंदर ये अंग्रेजों ने बहुत सारे इंडियंस को मार दिया था।
है ना। तो यहाँ पे आप देख पाओगे। तो उसके बाद में यहाँ पर क्या हुआ, इनकी डेथ हो जाती है चार अग, सात अगस्त 1941 में कलकत्ता के अंदर ही। तो ये सारी डिटेल्स आप लोग यहाँ पर ध्यान रखना, इनके बारे में इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद हम लोगों ने एक और इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में चर्चा की थी, वो है महाराणा प्रताप जी। अभी क्या हुआ, पीएम ने रिसेंट डेज में महाराणा प्रताप जी को भी इनकी जयंती के ऊपर एक श्रद्धांजलि दी है थी। जो राणा महारा राणा प्रताप सिंह है, इन्हीं को ही हम लोग महाराणा प्रताप बोलते हैं। इनका जन्म होता है 9 मई 1540 के अंदर, कहाँ पर, कुंभलगढ़ राजस्थान में। ये तेरहवें किंग थे किंग ऑफ मेवाड़ के, और यहाँ पर एक एल्डेस्ट सन थे उदय सिंह टू के। उदय सिंह टू यहाँ पर वो हैं जिन्होंने यहाँ पर पूरे किंगडम ऑफ मेवाड़ को रूल किया और उसकी कैपिटल को। क्लियर हुआ। उदय सिंह टू ने ही यहाँ पर उदयपुर जो शहर है आज के टाइम पर राजस्थान का, इसको फाउंड किया था। जब हम लोग महाराणा प्रताप जी की बात करते हैं तो यहाँ पर हल्दी घाटी का युद्ध तो आप लोग भूल ही नहीं सकते। जो बैटल ऑफ हल्दी घाटी है वो लड़ाई लड़ी जाती है 1576 में, यानी 1576 में, ठीक है। और ये जो बैटल है ये राणा प्र, राणा प्रताप सिंह ऑफ मेवाड़ और साथ ही साथ राजा मान सिंह जो अम्बेर के थे, जो कि मुगल एम्परर अकबर के जनरल भी थे, इन दोनों के बीच में यहाँ पर यह बैटल होता है। ये सबसे शॉर्टेस्ट बैटल है, कुछ ही घंटों का यहाँ पर यह बैटल चलता है, जिसके दौरान यहाँ पे महाराणा प्रताप जी उस बैटल से निकल जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाओगे बाद में क्या हुआ, 1579 के बाद में जो मुगल प्रेशर है वो थोड़ा सा कम हुआ मेवाड़ से, और महाराणा प्रताप ने यहाँ पर वेस्टर्न मेवाड़ और बाकी सारी एरियाज़ को यहाँ पर रिकवर कर लिया था, ठीक है। वो इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो ये आप लोग कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन ध्यान रख सकते हो। फिर उसके बाद साइक्लोन आसानी काफ़ी चर्चा में था, आपको पता होगा। इस आर्टिकल को भी जीएस पेपर वन और थ्री से रिलेट कर पाओगे। तो इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने अभी यहाँ पे रिसेंटली एक प्रेडिक्शन करी थी कि जो आसानी साइक्लोन है वो आ सकता है बे ऑफ बंगाल के अंदर। तो ये जो साइक्लोन आसानी है, ये जो नाम है आसानी, ये श्रीलंका के थ्रू दिया गया है। इससे पहले साल 2020-21 के अंदर बहुत बड़े बड़े साइक्लोन्स आए थे, जैसे कि अलग अलग नाम थे, साइक्लोन ताउते, यास, निसार्गा, अम्फान, ये सब डिजास्टर्स थे। लेकिन आसानी साइक्लोन की वजह से भी यहाँ पर आप देख पाओगे काफ़ी सारा बवाल मचा है, काफ़ी सारा यहाँ पर एक तरीके से विंड वगैरह चली है, स्टॉर्म वगैरह देखने को मिला है। तो कब कब ये साइक्लोन कहाँ से बना, बे ऑफ बंगाल से बना, कहाँ पर हिट किया, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा को हिट किया, तो उसके बारे में यहाँ पे चर्चा की जा रही है। अब जब हम लोग साइक्लोन के बारे में चर्चा करते हैं तो भारत के अंदर जो साइक्लोन का सीज़न होता है वो दो बार आता है। एक आता है मार्च से मई के महीने में और दूसरा सीज़न आता है अक्टूबर से दिसंबर के महीने में। अगर इन महीनों के अलावा कोई साइक्लोन आता है या फिर आप कह सकते हो सितंबर के महीने में कोई साइक्लोन आ गया, तो ये बहुत रेयर केसेस होते हैं, ठीक है, बहुत कमी से ऐसा होता है। और ऐसा अभी तक भारत के इतिहास में तीन बार हुआ है। कब? तो यहाँ पर आप देख पाओगे, वैसे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में यहाँ पर तीन बार देखने को मिलेगा। अगर हम लोग देखें तो एक बार 2005 में प्यार नाम का साइक्लोन आया था, जो कि सितंबर के महीने में था। वैसे सितंबर के महीने में आते नहीं है, मैंने आपको बताया ना, साइक्लोन के सिर्फ और सिर्फ दो सीजन देखने को मिलेंगे, अक्टूबर से दिसंबर या मार्च से मई के बीच में। इसके अलावा जो सितंबर के महीने में साइक्लोन आया तो इसको रेयर साइक्लोन कहते हैं। तो 2005 में इस प्रकार का साइक्लोन आया था जिसका नाम था प्यार। 2018 में आया था साइक्लोन दया, और 2021 के अंदर आपने देखा था जिसका नाम था साइक्लोन गुलाब।
क्लियर हुआ? अब साइक्लोन्स के बारे में चर्चा करते हैं, उनका क्लासिफिकेशन अलग अलग है। मैंने आपको बताया साइक्लोन्स के अंदर क्या है, एक तरीके से हवा वगैरह चलेगी, आंधी आएगी, चक्रवात बनेगा पूरा। अब उस आंधी की स्पीड जितनी ज़्यादा तेज़ होगी उतना खतरनाक होगा, ठीक है। अब यानी कि वही है, हवा की स्पीड जितनी ज़्यादा तेज़ होगी, अगर 222 किलोमीटर पर आवर से भी ज़्यादा तेज़ है हवा की स्पीड तो वो खतरनाक साइक्लोन है, सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म है वो। अगर कम है 50 किलो, अ, किलोमीटर पर आवर की स्पीड है तो यहाँ पर उसकी जो साइक्लोन है उसको डिप्रेशन साइक्लोन बोलते हैं, इतना ज़्यादा पावरफुल होता नहीं है। अब बात करते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की, तो ट्रॉपिकल साइक्लोन वो साइक्लोन होता है जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इसके बीच में आप देख पाओगे अलग अलग साइक्लोन्स आते हैं, जैसे कि भारत की साइड में कोई साइक्लोन आता है तो उसको हम लोग साइक्लोन ही बोलते हैं। अब यही सेम चक्रवात अगर चाइना जापान की साइड में आता है तो उसको टाइफून बोला जाता है, और यही सेम चक्रवात अगर ऑस्ट्रेलिया की साइड में आता है तो उसको विली विलीज बोला जाता है, और यही सेम चक्रवात अगर साउथ अमेरिका की साइड में आता है तो उसको हरिकेन बोला जाता है। अब आप कहोगे ये इतना डिटेल से क्यों बता रहे हो, क्योंकि इसको लेकर एक क्वेश्चन पूछा गया था 1995 में यूपीएससी के थ्रू। इन्होंने पूछा विली विली क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, एक ट्रॉपिकल साइक्लोन है जो कि ऑस्ट्रेलिया की साइड में आता है, ठीक है। आगे आते हैं। अब उसके बाद क्वेश्चन ये आता है कि साइक्लोन्स की नेमिंग कैसे की जाती है। देखो साइक्लोन का जाम जैसे कि ये नाम है आसानी, ये श्रीलंका ने दिया, तो ऐसे यहाँ पर आप देख पाओगे एक ग्रुप है जहाँ पर आपको तेरह देश देखने को मिलते हैं। तेरह देश कौन कौन से हैं? Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Sri Lanka, Thailand, और इधर आप देख पाओगे Iran, Qatar, Saudi Arabia, UAE और यमन। ये सारे देश मिलकर, ये तेरह देश ने मिलकर क्या किया, तेरह तेरह नाम दिए। तेरह देश ने मिलकर एक एक ने तेरह तेरह नाम दिए और वो सारी नाम की एक लिस्ट तैयार कर ली गई है। उसी में से नाम उठा के जब भी साइक्लोन आता है तो उसी में से नाम उठा के दे दिया जाता है, ठीक है। तो अभी श्रीलंका के थ्रू यहाँ पे साइक्लोन जो है वो हमें पता चला। आगे बातें हैं, अब ये हमने डिस्कस कर लिया। अगले आर्टिकल में हमने चर्चा की थी फर्टिलाइज़र के बारे में। फर्टिलाइज़र या फिर जिसको हम लोग खाद ही बोलते हैं, जिसका हम लोग खेती में इस्तेमाल करते हैं। तो फर्टिलाइज़र को लेकर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं, ठीक है। इंडिया यहाँ पर फर्टिलाइज़र को लेकर एक काफ़ी बड़ा चैलेंज फेस कर रहा है इस रशिया यूक्रेन के वॉर के बीच में। तो उसी को लेकर ये आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे थे। मैंने आपको बताया था फर्टिलाइज़र को लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन। भारत जो है यहाँ पर 500 मेट्रिक टन तक फर्टिलाइज़र को हर साल कंज्यूम करता है। पिछले 10 साल से हम इतना सारा खाद जो है कंज्यूम कर रहे हैं। अब ये जो खाद होता है ये एक यूरिया होता है और एक होता है नॉन यूरिया वाला। आपको पता होगा एक होता है यूरिया फर्टिलाइज़र और एक होता है नॉन यूरिया फर्टिलाइज़र। जो नॉन यूरिया फर्टिलाइज़र होता है उसमें बेसिकली आपको तीन प्रकार के देखने को मिलेंगे। एक तो होता है डायअमोनियम फॉस्फेट यानी डीएपी बोलते हैं, और दूसरा होता है म्यूरेट पोटैश, ठीक है। दो प्रकार की आपको वैरायटीज़ देखने को मिलती हैं। ये थोड़ा सा महंगा होता है। अब जब ये महंगा होता है तो लोग जो फार्मर्स है वो यूरिया का ज़्यादा इस्तेमाल करने लगते हैं और यूरिया की जो यूजिंग है वो एक लिमिट क्रॉस कर जाती है, तो यहाँ पे अपने आप में वो भी एक खतरे की घंटी बन जाता है।
तो उसके लिए क्या उपाय निकाला था सरकार ने, वो है नीम कोटेड यूरिया, यानी कि यूरिया का हम लोग बेचेंगे यूरिया को, लेकिन उसके ऊपर नीम की कोटिंग कर दी जाएगी। तो ये एक यहाँ पर इसका सोल्यूशन निकल कर आता है। क्लियर हुआ। बाकी आप देख पाओगे तो यूरिया के ऊपर लगातार भारत जो है बहुत सारा पैसा खर्च रहा है कि हमारे पास रिक्वायरमेंट जो है यूरिया की बढ़ती जा रही है। ऑब्वियस ही बात है, देखो एग्रीकल्चर सेक्टर हमारा बढ़ रहा है और एग्रीकल्चर सेक्टर से ही हमारी जो इंडियन इकॉनमी वो चलती है, बहुत सारा पैसा आता है, हमारे कंट्री का साठ परसेंट जो एम्प्लॉयमेंट है वहीं पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें ऑब्वियस ही बात है, जब प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो खाद की आवश्यकता भी ज़्यादा होगी। अब जो खाद यानी फर्टिलाइज़र है, इसके अलग अलग प्रकार होते हैं। एक होता है नाइट्रोजियस, एक होता है फॉस्फेटिक, एक होता है पोटेसिक। तो आप लोग ध्यान रख सकते हो ये अलग अलग प्रकार के फर्टिलाइज़र्स होते हैं। अब फर्टिलाइज़र की ज़रूरत इसलिए भी क्योंकि हमारी कंट्री जो है आज के टाइम पर एग्रीकल्चर सेक्टर में काफ़ी तेज़ी से आगे निकल रही है और इसी फर्टिलाइज़र को लेकर सरकार हमारी सब्सिडी देती है। जैसे यूरिया को लेकर एक सब्सिडी दी जाती है, हमारी केंद्र सरकार सब्सिडी देती है ताकि इसका दाम थोड़ा सा कम रहे। उसका नॉन यूरिया फर्टिलाइज़र को लेकर भी एक सब्सिडी दी जाती है। ठीक है, तो आप लोग ध्यान रख सकते हो इसके बारे में। बाकी मैंने आपको ये बता दिया है। प्लस यहाँ पे सरकारी बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं फर्टिलाइज़र को थोड़ा सा प्रमोट करने के लिए। जैसे यूरिया जो है, यहाँ पे एक यूरिया होता है, एक नॉन यूरिया फर्टिलाइज़र होता है। जो यूरिया वाला फर्टिलाइज़र है थोड़ा सस्ता होता है, नॉन यूरिया वाला थोड़ा सा महंगा होता है। अब यूरिया वाला जब सस्ता होता है तो इसका ज़्यादा यूज़ करने लगते हैं, अब ज़्यादा यूज़ करने लगते हैं तो ये हमारी फसलों के लिए ख़तरनाक बन जाता है। तो ख़तरनाक ना बने इसीलिए हम लोगों ने एक यहाँ पर आ, एक सॉल्यूशन चलाया है जिसका नाम है नीम कोटिंग ऑफ यूरिया, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। नीम कोटिंग ऑफ यूरिया का मतलब यह है कि भाई इस यूरिया के ऊपर नीम की कोटिंग कर दी जाएगी। इससे क्या होगा, इससे मिट्टी की हेल्थ इंप्रूव होगी, केमिकल्स को यहाँ पर प्रोटेक्शन मिलेगा, ठीक है, प्लांट सॉरी प्लांट को प्रोटेक्शन मिलेगा और जो बीमारियाँ हैं या फिर प्लांट के अंदर कीड़े वगैरह हैं उसको मारने में मदद करेगा, प्लस जो फसल है उसकी ग्रोथ को बढ़ाएगा। तो ये सारी चीज़ें यूरिया को लेकर देखने को मिलती हैं। अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था गगनयान मिशन के बारे में। तो गगनयान मिशन को लेकर एक वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, आप लोग एक बार जाकर देख सकते हो यूट्यूब पर। यूट्यूब पर सिंपली जाना, टाइप करना गगनयान मिशन 2023 बाय Deepak Yadav. जैसे आप टाइप करोगे आपके सामने वीडियो आ जाएगा। वहाँ पे मैंने डिटेल्स आपको पूरे अंतरिक्ष की नॉलेज दी है कि कौन-कौन से हमारे पास रॉकेट्स हैं, कैसे कैसे इस्तेमाल करते हैं, व्हीकल रॉकेट्स क्या हैं, वो सारी बातें मैंने आपको वहाँ पर बताई हैं। तो आप एक बार वहाँ पे से भी कवर कर सकते हो, लेकिन अगर आपको डिटेल में जानना है तो शॉर्ट फॉर्म में जानना है तो यहाँ पे मैं आपको बता दूंगा। गगनयान मिशन की जब हम लोग चर्चा करते हैं तो अभी इसरो ने क्या किया, इस गगनयान मिशन के लिए रॉकेट को तैयार किया है। इस रॉकेट में लगते हैं बूस्टर। इस रॉकेट को हम लोग बोलते हैं G S L V mark three rocket. इसमें यहाँ पर आप देख पाओगे जो लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ ये बूस्टर्स हैं। अब जब बूस्टर को लगाया जाता है तो ये बूस्टर को बनाया जाता है। तो अभी गगनयान मिशन 2023 में हम लोग लॉन्च करेंगे, लेकिन उसके लिए अभी बूस्टर को कम्प्लीटली आप कह सकते हो टेस्ट कर लिया गया है। इस बूस्टर का नाम है H S two hundred booster. तो इसको तैयार किया गया, इसी वजह से ये आर्टिकल्स काफ़ी सारे पब्लिश हो रहे हैं।
अब ये बूस्टर क्या है मैंने आपको बता दिया। देखो ये रॉकेट है, रॉकेट के अंदर यहाँ पर ये बूस्टर लगाया जाएगा। ये जो बूस्टर है ये इसी रॉकेट के अंदर लगाया जाएगा। इसका जो आ, कितनी लंबाई चौड़ाई है वो बातें बताई गई जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। जानना चाहो तो जान सकते हो, 20 मीटर लंबा है, इसका डायमीटर 3.2 मीटर्स का है, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। बाकी यहाँ पे बात करते हैं हम लोग G S L V. G S L V क्या है, तो ये जी एस एल वी ये वाला रॉकेट देखने को मिलेगा, एक पावरफुल रॉकेट है हमारे पास। अभी आगे मैं आपको इसके बारे में बताऊँगा। तो हमारे पास बहुत सारे रॉकेट्स हैं, एस एल वी है, ए एस एल वी है, पी एस एल वी है, जी एस एल वी है और G S L V mark three. ये सारे रॉकेट्स हैं जो कि आज के टाइम पर इसरो यूज़ करता है, ठीक है। एक टाइम पे हमारे पास देखो इसरो के पास स्टार्टिंग में जो वैज्ञानिक थे वो इस प्रकार से रॉकेट को लेकर आए थे, इस प्रकार से पेड़ में बांध के इस रॉकेट को लॉन्च किया गया था। लेकिन आज के टाइम पर आप देख पाओगे इसरो ने कितनी तरक्की करी है, ठीक है। ये सारी बातें ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। अभी फिलहाल हम लोग गगनयान मिशन के बारे में चर्चा कर रहे हैं क्योंकि गगनयान मिशन के लिए ही इस बूस्टर को तैयार किया गया है जो कि इस रॉकेट में लगाया जाएगा। तो गगनयान मिशन ओवरऑल होने वाला क्या है, तो गगनयान मिशन बेसिकली एक ऑर्बिटल मॉड्यूल होगा। ऑर्बिटल मॉड्यूल का मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूँ। मान लो ये रॉकेट है, इस रॉकेट के माध्यम से हम लोग तीन लोगों को अंतरिक्ष में भेजेंगे। अब वो तीन लोगों के अंदर दो मैन होंगे और एक वेमेन होंगी। अब उनको कैसे भेजा जाएगा, तो मान लो ये रॉकेट है G S L V mark three, इसके बूस्टर्स अभी तैयार कर लिए गए हैं, उनकी टेस्टिंग हो चुकी है। अब इन लोगों को बैठाया जाएगा ऊपर में, लेकिन ऊपर इनके लिए अलग से कमरा बनाया जाएगा कुछ इस प्रकार से। इसको हम लोग बोलते हैं क्रू मॉड्यूल, और इसके नीचे जोड़ दिया जाएगा सर्विस मॉड्यूल, जिसके अंदर भी आग लग के इस कमरे को उड़ा सकता है। मतलब इसकी उड़ने की भी कैपेसिटी और प्लस इसको रॉकेट के अंदर फिट कर दिया जाएगा। अब इसी की मदद से क्या होगा, अंतरिक्ष यात्रा करेंगे। अंतरिक्ष यात्रा कैसे होने वाली है तो मैं आपको बताता हूँ। देखो एक बार में नहीं होगा। गगनयान मिशन को हम लोग तीन फेज में लॉन्च करने वाले हैं। अभी पहला फेज यहाँ पे जून 2022 के अंदर हो जाएगा, दूसरा फेज यहाँ पर दिसंबर 2022 तक होगा, और फिर जो ये तीसरा है वो फाइनली हम लोग तीसरा 2023 में लॉन्च करेंगे, जब वाकई में हम लोग यहाँ पर तीन लोगों को स्पेस में भेजेंगे। उससे पहले पहला वाला जो फेस होगा, पहली वाला जो ट्रायल होगा उसमें खाली रॉकेट भेजा जाएगा, तो दूसरा वाला ट्रायल होगा उसमें एक रोबोट रख के भेजा जाएगा जिसका नाम है व्योमित्रा, आपने थंबनेल में देखा होगा, ठीक है, जिसका नाम है व्योमित्रा। तो व्योमित्रा को रॉकेट को इसको रॉकेट में रखकर भेजा जाएगा, तो आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो, ठीक है। फिर बाकी जो लास्ट वाला मिशन होने वाला है, थर्ड वाला, उसमें हम लोग तीन लोगों को भेजेंगे। कैसे यहाँ पर ये पूरा का पूरा मिशन कंडक्ट होगा, तो आप यहाँ पे देख पाओगे ये पूरा रॉकेट उड़ेगा कहाँ से, श्रीहरिकोटा से। ओडिशा का जो श्रीहरिकोटा है यहाँ से रॉकेट उड़ान भरेगा और 16 मिनट में ये अंतरिक्ष पर पहुँचेगा, और वहाँ पर पहुँचने के बाद में ये रॉकेट अलग हो जाएगा। रॉकेट इसमें से जो हमारा मॉड्यूल है, क्रू मॉड्यूल, जिसमें लोग बैठे हुए हैं, उसको निकाल देगा बाहर। अब इसको बाहर निकल जाएगा। मैंने आपको बताया इसके नीचे एक सर्विस मॉड्यूल भी लगा हुआ है। सर्विस मॉड्यूल यहाँ पे आग छोड़ेगा और इसको उड़ाएगा। तो सर्विस मॉड्यूल की मदद से यहाँ पर ये उड़ता हुआ आएगा और स्पेस के अंदर ये पाँच से सात दिन तक तैरता रहेगा, जिसमें लोग बैठे हुए हैं तीन लोग, ये पाँच से सात दिन तक ये डिब्बा तैरता रहेगा ऊपर स्पेस में। फिर सात दिन बाद जब नीचे उतरेगा तो इसका सर्विस मॉड्यूल अलग हो जाएगा और जो लोग होंगे वो यहाँ पर इसमें डब्बे में होंगे। ये डिब्बा नीचे गिरना चालू होगा, नीचे गिरना चालू होगा तो इसकी स्पीड अगर ज़्यादा तेज़ होगी तो आग जल जाएगी, इसके अंदर सब खत्म हो जाएंगे।
लेकिन इसी के लिए यहाँ पर इसमें पैराशूट लगा दिया गया है। जब ये नीचे गिरेगा तो पैराशूट ओपन हो जाएंगे और पैराशूट के माध्यम से ये नीचे नीचे धीरे से उतर जाएगा। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर पूरा का पूरा प्रोसेस होने वाला है इसका। आगे आते हैं तो ये मैंने आपको इंडिया के रॉकेट के बारे में बताया। भारत के पास में अलग अलग रॉकेट हैं। एक सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है, जो जिसको हम लोग एस एल वी बोलते हैं। सबसे पहला रॉकेट यही था कि जो कि छोटे सैटेलाइट्स को लॉन्च करता है। उसके बाद ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को हमने लॉन्च किया, यानी इसरो ने बनाया। फिर उसके बाद में भारत ने यहाँ पर पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को बनाया, जिसका यूज़ आज तक हम लोग करते हैं। Chandrayaan one, Mars orbiter mission, ये सब यहाँ पर इसी पी एस एल वी से किए गए हैं। फिर उसके बाद जी एस एल वी को बनाया और जी एस एल वी को और मजबूती देने के लिए G S L V mark three को बनाया गया। G S L V mark three जिससे कि हम लोग गगनयान मिशन को लॉन्च करेंगे, जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अपने आप में देखने को मिलता है। बाकी अभी यहाँ पर एक और हमारे पास व्हीकल है, वो है स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ये सबसे छोटी छोटी सैटेलाइट्स को लॉन्च करने में मदद करता है। लगभग एक सैटेलाइट की अगर 500 किलोग्राम तक का वजन है, उसको लॉन्च करने में मदद करता है। फिर एक यहाँ पे आता है रीयूजेबल रॉकेट। रीयूजेबल रॉकेट का मतलब यह है कि ऐसा रॉकेट जिसको हम लोग वापस से यूज़ कर सकें। वैसे अक्सर क्या होता है, नॉर्मल वे में रॉकेट हमारी सैटेलाइट को लॉन्च करता है, सैटेलाइट को लॉन्च करने के बाद में वो जो रॉकेट है वो एक तरीके से बस्ट हो जाता है, यानी कि सैटेलाइट को लॉन्च किया उसके बाद रॉकेट वहीं पर ख़त्म हो जाता है अंतरिक्ष में ही। अब यहाँ पे क्या होगा, हम लोग ऐसे सैटेल ऐसे रॉकेट के ऊपर काम कर रहे हैं जो कि सैटेलाइट को लॉन्च करेगा और उसके बाद में वापस से वो रॉकेट नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे रॉकेट के ऊपर काम किया जा रहा है। क्लियर हुआ? तो ये आपको ध्यान रखना है। और अभी तक आपने वीडियो पे जो लाइक का बटन उसको नहीं दबाया तो दबा देना, आपको मैं याद दिला देता हूँ। फिर उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने यहाँ पर डिस्कस किया था नाटो मेंबरशिप को लेकर। अब यहाँ पे जो नाटो मेंबरशिप है, अगर हम इसके बारे में चर्चा करें, लेकिन यार कुछ इश्यूज़ हो रहे हैं यहाँ पर, ये इसकी बैटरी जाने वाली है लैपटॉप की। <laughs> सो सॉरी एवरीवन, हो सकता है मुझे वीडियो बंद करना पड़े या फिर अगर ये लैपटॉप अपने आप बंद हो जाता है तो थोड़ी सी बैटरी बची है इसके अंदर, ये ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे मेरे पास ये नोटिफिकेशन देखने को मिलता है सारा का सारा। होता क्या है यहाँ पर कि ये जो रिकॉर्डिंग चल रही है उस रिकॉर्डिंग का सिंबल बना हुआ है ना, उसके चक्कर वो पीछे छिप जाता है, मतलब वो दिखाता नहीं है स्क्रीन पर, लेकिन ये मैं इन सब चीज़ों को देख सकता हूँ। तो मुझे लग रहा है वीडियो को रोकना पड़ेगा क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया हूँ। पावर आउटेज चल रहा है, मतलब काफ़ी देर से लाइट वगैरह आ नहीं रही है, इसको चार्ज करना पड़ेगा। या फिर दिक्कत यह है ना कि अगर लैपटॉप बंद हुआ तो वीडियो यहीं पर रुक जाएगा। ऑलरेडी अभी यहाँ पर ही जो वीडियो है चौंतीस तैंतीस चौंतीस मिनट का हो चुका है, तो फिर वीडियो रुक जाएगा। तो हम लोग ऐसा करते हैं ना, ये जो आर्टिकल यहाँ से रह गए हैं, क्योंकि देखो ऑलरेडी इसके बारे में डिस्कशन तो कर ही चुका हूँ, ये हम लोग रिविजन कवर कर रहे हैं। अब ये जो रिविजन हम लोग कर रहे हैं ये सब हमारी पुराने वीडियो का ही है, तो आप लोगों ने इसके बारे में पढ़ा ही होगा, है ना। नेटो मेंबरशिप के बारे में वैसे मैंने आपको परसों ही पढ़ाया है, उससे पहले भी वैसे मैंने पढ़ा रखा है। उससे मतलब जो डिटेल से जो भी हमें यहाँ पर डिस्कस करना है आज, वो सब यहाँ पे पहले वाले वीडियो में कवर है, जो कि Top News Analysis के अंदर होता है। अगर आप लोग थोड़ा सा टाइम निकाल सकते हो तो प्लीज़ जाकर उसको एक बार देख लेना, अदरवाइज़ ये वीडियो मुझे रोकना पड़ेगा आज। इस मतलब इस परेशानी के लिए मैं माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से, वैसा होता नहीं है कभी भी, हर बार संडे का डिस्कशन प्रॉपर आता है। पता नहीं क्या हो रहा है यार, एक टेक्निकल इशू में मैं कुछ नहीं कर सकता, टेक्निकल इशू मुझे काफ़ी परेशान करते हैं। कोई बात नहीं, चलो वैसे हम लोग वीडियो को रोकते हैं और बातें नहीं करते हैं, वरना वीडियो यहीं पे बंद हो जाएगा और उसके बाद लैपटॉप अगर बंद हुआ तो वीडियो रुक जाएगा। ओके, तो यहीं पे वीडियो को अंत करते हैं। बाकी आपका जो भी नेक्स्ट रिवीजन वाला होगा, या आपको पता होगा मंथली बेसिस पर भी रिवीजन आता है, ठीक है। तो मई के महीना वैसे भी ख़त्म होने वाला है, आपको पता है आज 22 तारीख हो गई, 8 दिन बाद यहाँ पर ही जो महीना पूरी तरह से जब ख़त्म हो जाएगा तब भी वीडियो आएगा, तब भी वो सारी चीज़ें, क्योंकि ये ऑलरेडी एक दो पहले बार मैं कवर कर चुका हूँ, अब यहाँ पर फिर से कवर किया जाएगा जब मंथली कंपाइलेशन आएगा, उसमें से भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो माफ़ी चाहूँगा फिर से मैं आप लोगों से कि आज ये इशू हो गया है, पता नहीं कैसे हो गया यार। मैं सोच रहा था बीच में यहाँ पर ये लाइट आ जाएगी, बट हुआ नहीं है और लैपटॉप वर्क करना बंद कर रहा है। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज संडे भी, आज एंजॉय करो, छोटा सा वीडियो रहने वाला है। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। एंड फिर से एक बार और सॉरी एवरीवन।